सो हेलो एवरीवन, मैं हूं विक्रम और आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं HDFC bank के शेयर के बारे में। तो आज मैं स्टॉक के डिविडेंड के बारे में बात करने वाला हूं कि उसकी पेमेंट की डेट कब होने वाली है। बहुत सारे लोग काफ़ी टाइम से कंफ्यूज हो रहे थे, उनको समझ नहीं आ रहा था कि उनको डिविडेंड्स मिलेंगे भी या फिर नहीं मिलेंगे, या कहीं ऐसा तो नहीं कि कुछ लोगों को डिविडेंड्स मिल चुके हैं और उन लोगों को ना मिले हो। तो देखो, इसमें सबसे पहले हम देख लेते हैं कि एक्स डेट इसकी कब थी। तो अनाउंसमेंट की जो डेट थी वो यहाँ पे 22 अप्रैल की थी, जो कि 22 अप्रैल को डिविडेंड अनाउंस हुआ था और इसकी एक्स डेट होने वाली थी टेंथ मई की। और यहाँ पे 19.5 रुपीस का डिविडेंड हमें देखने को मिल रहा था पर शेयर। बट अभी तक बहुत सारे लोगों को डिविडेंड्स नहीं मिले हैं और मैंने भी HDFC bank hold करके रखा। तो मैं आपको पहले बताया हूँ कि मेरे को भी अभी तक डिविडेंड्स नहीं मिले हैं। तो डिविडेंड कब मिलने वाला है, क्या होने वाली है उसकी पेमेंट डेट, वो मैं आपको बताता हूँ। पर उससे पहले हम कंपनी के रिजल्ट्स की बात कर लेते हैं। तो HDFC bank के Q वन का रिजल्ट अभी अनाउंस हो चुके थे, जिसके बाद हमें यहाँ पे टू परसेंट का यहाँ पे हमें अप मूव देखने को मिला है। अब कंपनी के रिजल्ट को देखते हुए अगर शेयर प्राइस को देखें तो आज शेयर प्राइस ने काफी अच्छा मूवमेंट दिखाया है। तो अब बात कर लेते हैं HDFC bank के शेयर के टारगेट्स के बारे में कि आगे हमें क्या टारगेट्स देखने को मिल सकते हैं Q वन के रिजल्ट्स के बाद। तो यहाँ पे जो हमारा पहला टारगेट निकल के आता है वो आता है सिक्सटीन हंड्रेड एटी सिक्स रुपीज़ का। यहाँ पे जो हमारा पहला टारगेट निकल के आता है। अब अगर हम यहाँ पे देखें तो यहाँ इसने बिल्कुल इसी जोन के आसपास से सपोर्ट लिया और यहाँ से सपोर्ट लेके ये ऊपर जा रहा है। तो यहाँ पे हमारे लिए पहला टारगेट हो सकता है सिक्सटीन एटी फाइव का, या फिर आप ऐसा कह सकते हो कि ये वाला जो जोन है हमारे सिक्स सिक्सटी थ्री से सिक्स एट्टी फाइव का हमें यहाँ पे पहला टारगेट देखने को मिल सकता है। और ये सिक्सटीन एटी फाइव वाला जोन अगर ये ब्रेक करता है तो यहाँ पे हमें फिर नेक्स्ट टारगेट सेवन हंड्रेड एटीन और यहाँ पे हमें फिर आगे चल के सेवन थर्टी सिक्स तक देखने को मिल सकता है। तो अब कंपनी के जो डिविडेंड की पेमेंट की डेट निकल के आ रही है वो है ट्वेल्थ ऑफ अगस्त की, जो कि अभी एक दो दिन पहले ही अपडेट हुई है, जहां पे हमें डिविडेंड के जो पेमेंट की डेट है वो देखने को मिल रही है ट्वेल्थ अगस्त टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर की। तो जिसके पास भी एक्स डेट से पहले पहले या एक्स डेट तक उन लोगों ने शेयर्स को होल्ड करके रखा था तो वो सारे लोग डिविडेंड्स के लिए एलिजिबल होंगे। अगर आपको डाउट है कि आपको डिविडेंड मिलेगा या नहीं मिलेगा तो एक बार आप चेक कर लेना कि आपने किस डेट को अपने HDFC के स्टॉक्स को सेल करा था। और अगर आपने लॉन्ग टर्म के लिए ऑलरेडी खरीद के रखा हुआ है तो फिर तो आपको टेंशन की कोई बात ही नहीं है। और अगर टेन मई के बाद आपने खरीदा तो फिर आप ये वाले डिविडेंड के लिए एलिजिबल नहीं हो पाओगे। तो यही थी सारी HDFC के स्टॉक को लेकर डिटेल्स मैंने आपके साथ शेयर करी। और किसी भी तरीके की क्वेरी हो आपकी किसी स्टॉक को लेकर तो आप मेरे को कमेंट कर देना, मैं उसके ऊपर एक वीडियो बना दूंगा। सो I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। ऐसी और वीडियोस देखनी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।